Hello student, today I also discuss about about environment. देखो एनवायरनमेंट के बारे में पिछले क्लास में जो इंट्रोडक्शन है वो डिस्कस हो गया है। इस क्लास में एनवायरनमेंट के बारे में हम लोग और जानेंगे। तो देखो एनवायरनमेंट को दो पार्ट में डिवाइड किया गया है, दो कंपोनेंट में डिवाइड किया गया है, बायोटिक और एबायोटिक। बायोटिक किसे कहते हैं? बायोटिक जो लिविंग ऑर्गेनिज्म है, जिसके अंदर जान है, उसी को कहते हैं बायोटिक कंपोनेंट, जो लिविंग ऑर्गेनिज्म है। जैसे प्लांट, एनिमल, ये सभी लिविंग ऑर्गेनिज्म है, इसे कहते हैं बायोटिक कंपोनेंट। ठीक है, और सेकंड क्या है देखो, एबायोटिक, यानी कि जिसके अंदर जान नहीं है, non living element, non living element को कहते हैं एबायोटिक कंपोनेंट, एबायोटिक कंपोनेंट। ठीक है, अब देखो नेचुरल एनवायरनमेंट, सभी स्टूडेंट को देखो पता है आप लोगों को कि नेचुरल एनवायरनमेंट का कंपोनेंट या नेचुरल कंपोनेंट क्या क्या है। जो नेचुरली बना है वही है एनवायरनमेंट का नेचुरल कंपोनेंट। ठीक है, जैसे देखो हम लोगों को पता है लैंड, वाटर, एयर, ये सभी हो जाता है नेचुरल कंपोनेंट ऑफ एनवायरनमेंट। ठीक है, अब देखो यहाँ पर लिथोस्फीयर के बारे में हम लोग जानेंगे। देखो land, water, air, plant and animals comprises the natural environment, ये सभी नेचुरल एनवायरनमेंट में इन्वॉल्व है। You are familiar with the meaning of lithosphere. अभी हम लोग को जानना जरूरी है लिथोस्फीयर क्या है, हाइड्रोस्फीयर क्या है, एटमॉस्फेयर क्या है और बायोस्फीयर क्या है। ठीक है, तो देखो लिथोस्फीयर क्या है, जो अर्थ का सबसे बाहर वाला लेयर है उसी को कहते हैं लिथोस्फीयर। अर्थ का सबसे बाहर वाला जो पार्ट है उसी को कहते हैं लिथोस्फीयर। देखो lithosphere is the solid crust और the hard top layer of the earth. Earth का जो सबसे बाहर वाला पार्ट है उसे कहते हैं लिथोस्फीयर। ठीक है, जैसे देखो ये अर्थ है तो ये अर्थ का जो सबसे बाहर वाला पार्ट है इसे कहते हैं लिथोस्फीयर। हम लोग जैसे देखो जानते हैं अर्थ का तो थ्री पार्ट है, कोर, मेंटल और <coughs> क्रास्ट। ये जो क्रास्ट वाला पार्ट है वही है लिथोस्फीयर। ठीक है, जहां पर देखो lithosphere is the domain that that provide us forest, जिसके ऊपर फॉरेस्ट है, ग्रासलैंड है, फॉर ग्रेजिंग जहाँ पर पशुओं को चराते हैं, land for agriculture, agricultural activities होता है, ह्यूमन सेटलमेंट और ह्यूमन सेटलमेंट भी होता है। ठीक है, तो हम सभी लोग लिथोस्फीयर के ऊपर है, हम सभी लोग लिथोस्फीयर के ऊपर है। ठीक है, अब देखो हाइड्रोस्फीयर, हाइड्रो मीन्स वाटर है, ये याद रखना है। Hydro means water, the domain water is referred to as hydrosphere. ठीक है, तो ये वाटर कहाँ से आते हैं तो पता ही हम लोगों को। ये वाटर का मेन सोर्स क्या है? वाटर का मेन सोर्स है रिवर, लेक, सी और ओशियन। ठीक है, फिर देखो और है atmosphere. Atmosphere, atmosphere is a thin layer of air. Air का जो एक थिन लेयर है, एयर का जो लेयर है उसे कहते हैं एटमॉस्फेयर। वहाँ पर अलग-अलग टाइप का गैसेस रहते हैं। ठीक है, देखो the gravitational force of the earth hold to atmosphere around it. Earth का चारों तरफ है ये एटमॉस्फेयर। तो ये डायग्राम के थ्रू हम लोग एक बार देख लेते हैं। चलो देखो ये है लिथोस्फीयर। लिथोस्फीयर के ऊपर सेटलमेंट है, ये लिथोस्फीयर के ऊपर हम सभी लोग हैं, ये लिथोस्फीयर है। ठीक है, बायोस्फीयर जो इससे ऊपर में है, देखो ये बायोस्फीयर है। अब देखो हाइड्रोस्फीयर यानी कि वाटर इंक्लूड है, एटमॉस्फेयर जहाँ पर एयर इंक्लूड है। ठीक है, अभी देखो हम लोग जानेंगे इकोसिस्टम के बारे में। इकोसिस्टम के बारे में देखो, इकोसिस्टम एक ऐसा प्रोसेस है जहाँ पर लिविंग ऑर्गेनिज्म यानी कि बायोटिक कंपोनेंट और एबायोटिक कंपोनेंट एक दूसरे के ऊपर डिपेंड रहते हैं। ठीक है, उसे इकोसिस्टम कहते हैं। बेसिकली इकोसिस्टम में एक लिविंग ऑर्गेनिज्म और एक लिविंग ऑर्गेनिज्म के ऊपर डिपेंड है। ठीक है, देखो ecosystem it is a system form by the interaction of all living organism. All living organism के बीच में जो रिलेशन है इसे कहते हैं इकोसिस्टम, इसे कहते हैं इकोसिस्टम। अब देखो यहाँ पर एक इकोसिस्टम दिखाया गया है, एक इकोसिस्टम, एक वाटर का इकोसिस्टम दिखाया गया है। वाटर में देखो एक लिविंग ऑर्गेनिज्म और एक लिविंग ऑर्गेनिज्म के साथ रिलेटेड है। यहाँ पर देखो फ्लावर है, ये भी लिविंग ऑर्गेनिज्म है। यहाँ पर देखो बर्ड्स है, ये भी लिविंग ऑर्गेनिज्म ही है। कुछ एनिमल्स है, ये भी लिविंग ऑर्गेनिज्म है। तो एक लिविंग ऑर्गेनिज्म और एक लिविंग ऑर्गेनिज्म के साथ रिलेटेड है, इसी को कहते हैं इकोसिस्टम। इकोसिस्टम में बेसिकली क्या होता है, एक लिविंग ऑर्गेनिज्म और एक लिविंग ऑर्गेनिज्म के ऊपर डिपेंड रहते हैं। ठीक है, अब देखो यहाँ पर कुछ, हाँ और है, एक है देखो ह्यूमन एनवायरनमेंट किसे कहते हैं। ह्यूमन एनवायरनमेंट किसे कहते हैं? ह्यूमन एनवायरनमेंट, ये बात को समझो, ह्यूमन एनवायरनमेंट, ये बात को अलग-अलग करके समझो ना। ह्यूमन और एनवायरनमेंट, ह्यूमन अपने अकॉर्डिंगली कुछ चेंजेस करते हैं। जैसे देखो जिसका छोटा सा घर है, बहुत बड़ा मकान बना रही है, बहुत बड़ा मकान बना रही है।
ठीक है, बहुत बड़ा मकान बना रही है, तो अपने थ्रू अच्छे से जीने के लिए चेंज किए हैं, यानी कि मॉडिफाई किए हैं। जब ह्यूमन एनवायरनमेंट को मॉडिफाई करते हैं तब उसी एनवायरनमेंट को बोलते हैं ह्यूमन एनवायरनमेंट। ठीक है, जब ह्यूमन एनवायरनमेंट को चेंज करते हैं उसे कहते हैं ह्यूमन एनवायरनमेंट। अपना नीड के लिए, ज़रूरत के लिए चेंजेस करता है। ठीक है, अब देखो यहाँ पर कुछ क्वेश्चन आंसर है, ये हम लोग डिस्कस करेंगे और इस चैप्टर में अगर कुछ टॉपिक में डाउट है तो उसी डाउट को क्लियर कर लेंगे। Thank you.